फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ मालपुआ। तो मालपुआ आज मैं बहुत ही इजी तरीक़ा से बनाऊंगी। तो ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है। तो आपको अगर मेरे वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर भी करें। तो चलिए मैं आपको रेसिपी दिखाती हूँ।
मालपुआ मालपुआ बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कटोरी मैदा लिया है और एक कटोरी से थोड़ा सा कम मैंने सूजी लिया है और यहाँ पर मैंने एक कप दूध लिया है और यहाँ पर मैंने सौंफ और इलायची को दरदरा कूट लिया है। ये देखिए, इसके जगह आप चाहे तो पाउडर भी डाल सकते हैं। और यहाँ पर मैंने बड़ा सा बाउल लिया है। तो सबसे पहले मैं इसमें मैदा को डालूंगी, फिर मैं इसमें सूजी को डालूंगी। दरदरा कूटा हुआ इसमें मैं डालूंगी सौंफ और इलायची। आप चाहे तो इसमें ड्राई फ्रूट भी डाल सकते हैं। थोड़ा थोड़ा दूध डालकर मैं अच्छे से मिला लेती हूँ। तो यहाँ पर लगभग मुझे एक कप दूध लग गया है, ये देखिए, और ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा है तो आधा कप दूध और मैं लूँगी। ये देखिए, तो इसे मैं डाल दिया है और फिर से मैं अच्छे से मिला लेती हूँ। तो इसे घोल को मुझे ज़्यादा ना तो गाढ़ा रखना है और ज़्यादा ना तो पतला है, इसे मीडियम ही रखना है। तो इसे दस से पंद्रह मिनट सेट होने के लिए मैं ढक कर रख दूँगी ताकि अच्छे से ये फूल जाए। तब तक मैं चाशनी का तैयारी कर लेती हूँ। तो यहाँ पर मैंने एक गिलास पानी डाला है और एक कटोरी मैंने यहाँ पर चीनी डाला है। इसे मैं मिला लेती हूँ। तो चीनी को मुझे पकाना है, ना कि मुझे एक तार या दो तार का चाशनी तैयार करना है। तो ये देखिए, चीनी ये जो अच्छे से पक गया है, ये लस लस कर रहा है। तो इसे मैं दूसरी तरफ रख देती हूँ। यहाँ पर घोल है जो हमारा फूलकर तैयार हो गया है। तो इसे मैं अच्छे से मिला लेती हूँ और तेल को गर्म होने के लिए मैंने रख दिया है। तो यहाँ पर तेल है जो अच्छा गर्म हो गया है। थोड़ा थोड़ा करके मैं घोल को एक ही जगह पर इस तरह से डालते जाऊंगी। ऐसे तलते वक्त मीडियम गैस पर ही तलूंगी। तो ऊपर से हो गया तो दूसरे तरफ तरफ मैं पलट लेती हूँ और इसी तरह उलट पलट कर गोल्डन ब्राउन होने तक मैं तल लूँगी। तो हो गया तो मैं निकाल लेती हूँ। ऐसे गरम गरम चाशनी में मैं डाल दूँगी और इसी तरह से मैं सारे मालपुए तलकर तैयार कर लूँगी।
ये देखिए, तो गरम गरम चाशनी में डालने से ये अंदर तक चाशनी है जो घुस जाता है और खाने में भी यह टेस्टी लगता है। तो इसे दस मिनट के लिए मैं ढक कर रख देती हूँ। तो यहाँ पर ये दस मिनट हो गया है, तब मैं इसे निकाल लेती हूँ। तो ये देखिए, तो बचा हुआ चाशनी को मैं ऊपर से डाल रही हूँ और इस पर मैं डालूँगी सूखा ड्राई फ्रूट। तो ऊपर से ये बहुत ही खाने में क्रिस्पी है और नीचे से ये बिल्कुल ही सॉफ्ट है। तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना।